लिजे सुनिये मुशी प्रेम चेंद के लिखे कथा संग रहे मान सरूवर साथ की कहानी लोक मत का सम्मान मेरी यानि समीर गोस्वामी की आवाज में बेचु धुबी को अपने गाउं और घर से उतना ही प्रेम था जितना प्रत्तेक मनुश्य को होता है उसे रूखी सुखी और आधे पेट खाकर भी अपना गाउं समग्र संसार से प्यारा था यदि उसे व्रद्धा किसान इस्त्रियों की गालियां खानी पड़ती थी तो बहुँं से बेचु दादा कहकर पकारे जाने का गोरव भी प्राप्त होता था आनंद और शोक के प्रत्ते कवसर पर उसका बुलावा होता था विशेश तहा विवाहों में तो उसकी उपस्थिती वर और वधू से कमावशक ना थी उसकी इस्त्री घर में पूजी जाती थी दौर पर बेचु का स्वागत होता था वो पेश बाज पहने कमर में घंटिया बादे साजिंदों को साथ लिए एक हाथ मिर्दंग और दूसरा अपने कान पर रख कर जब ततकाल रचित विरहे और बोल कहने लगता तो आत्म सम्मान से उसकी आखें उनमत तो हो जाती थी हाँ धेले पर कपड़े धोकर भी वो अपनी दशा से संतुष्ट रह सकता था किन्तु जमीदार के नौकरों की क्रूरता और अत्याचार कभी-कभी इतने असह हो जाते थे कि उसका जी गाउँ छोड़कर भाग जाने को चाहने लगता था गाउं में कारिंदा साहब के अत्रिक्त पाँच छे चपरासी थे उनके सहवासियों की संख्या कम न थी बेचू को इन सज्जनों के कपड़े मुफ्तुद होने पड़ते थे उसके पास इस्तरी न थी उनके कपड़ों पर इस्तरी करने के लिए उसे दूसरे गाउं के धोबियों की चिरौरी करनी पड़ती थी अगर कभी बेना इस्तरी कि यही कपड़े ले जाता तो उसकी शामत आ जाती थी मार पड़ती घंटों चौपाल की सामने खड़ा रहना पड़ता गालियों की वो बोचार पड़ती कि सुनने वाले कानों पर हाथ रख लेते उधर गुजरने वाली इस्त्रियां लज्जा से सिर जुका लेती जेट का महीना था आसपास की ताल तलेयां सब सूख गई थी बेचु को पहर रात रहते दूर के एक ताल पर जाना पड़ता था यहां भी धोबियों की उसरी बंधियों ही थी बेचु की उसरी पांच में दिन पढ़ती थी पहर रात रहे लादी लाद कर ले जाता मगर जेट की धूप में नौदस बजे के बाद खड़ा ना हो सकता आधी लादी भी न धुल पाती बिना धुले कपड़े समेट कर घर चला आता गाउं के सरल जजमान उसकी विपत्ती कथा सुनकर शांत हो जाते थे ना कोई गालियां देता ना मारने दोड़ता जेट की धूप में उन्हें भी पूर चलाना और खेत गोड़ना पड़ता था अपने पैरों में बिवाय भटी थी उसकी पीर जानते थे परन्तु कारिंदा महाशाय को प्रसन करना इतना सहज ना था उनके आदमी नित बेचु के सिर पर सवार रहते थे वो बड़ी गंभीरता से कहते तो एक अठवारे तक कपड़े नहीं लाता कै ये भी कोई जाड़े के दिन है आजकल पसीने से दूसरे दिन कपड़े मेले हो जाते है कपड़ों से बू आने लगती है और तुझे कुछ भी परवाय नहीं रहती बेचू हाथ पैर जोड़कर किसी तरह उन्हें मनाता रहता था यहाँ तक कि एक बार उसे बाते करते नौ दिन हो गए और कपड़े तयार नहो सके दुल तो गए थे पर इस तरी नहोई थी अंत में विवश होकर बेचू दसवे दिन कपड़े लेकर चौपाल पहुँचा मारे डर के पैर आगे न उठते थे कारिंदा साहब उसे देखते ही क्रोध से लाल हो गए बोले क्यों बेपाजी तुझे गाओं में रहना है कि नहीं बेचू ने कपड़ों की गठ्री तक्त पर रख दी और बोला क्या करूं सरकार कहीं भी पानी नहीं है और ना मेरे इस तरी है कारिंदा पानी तेरे पास नहीं है और सारी दुनिया में है अब तेरा इलाज इसके सिवा और कुछ नहीं है कि गाओं से निकाल दू शैतान दाई से पेट छेपाने चला है कपड़े दूसरों को बारात करने के लिए देता है उस पर बहाने बताता है पानी नहीं इस तरी नहीं बेचू मालिक गाओं आपका है चाहे रहने दे चाहे निकाल दे लेकिन ये कलंक ना लगाए इतनी उमर आप यही लोगों की खिद्मत करते हो गई पर चाहे कितनी ही भूल चुकुई हो कभी नियत बद नहीं हुई अगर गाओं में कोई कह दे कि मैंने कभी ग्रहकों के साथ ऐसी चाल चली है तो उसकी टांग की राह निकल जाओ ये दस्तूर शेहर के धोबियों का है निरंग कुष्टा का तरक से विरोध है कारिंदा साहब ने कुछ और अब शब्द कहे बेचु ने भी नियाय और दया की दोहाई दी फल ये हुआ कि उसे आठ दिन हल्दी और गुड़ पीना पड़ा नवे दिन उसने सब गाहकों के कपड़े जैसे तैसे धो दी अपना बोरिया बंधना संभाला और बेना किसी से कुछ कहे सुने रात को पटने की राह ली अपने पुराने गाहकों से बिदा होने के लिए जितने धैरे की जरूरत थी उससे वो वन्चित था बेचु शेहर में आया तो ऐसा जान पड़ा कि मेरे लिए पहले से ही जगह खाली थी उसे केवल एक कोठ्री किराय पर लेनी पड़ी और काम चल निकला पहले तो वो किराय सुनकर चक्राया देहात में तो उसे महीने भर में इतनी धुलाई भी न मिलती थी पर जब धुलाई की दर मालूम हुई तो किराय की अखर मिट गई एक ही महीने में ग्राहकों की संख्या उसकी गणना शक्ती से अधिक हो गई यहाँ पानी की कमी न थी वो वादे का पक्का था अभी नागरिक जीवन की कुसंसकारों से मुक्त था कभी कभी उसकी एक दिन की मजदूरी देहात की वार शिकाय से बढ़ जाती थी लेकिन तीन ही चार महीने में उसे शहर की हवा लगने लगी पहले नारियल पीता था अब एक गुड़ गुड़ी लाया नंगे पाउं जूते से वेश्टित हो गए और मोटे अनाज से पाचन क्रिया में विगन पढ़ने लगा पहले कभी कभी तीज दिवहार की दिन शराब पी लिया करता था अब थकान मिटाने के लिए नित उसका सेवन होने लगा इस्त्री को आभूशनों की चाट पड़ी और धूबने बंठन कर निकलती हैं मैं किस से कम हूँ लड़के खोंचे पर लट्टू हुए हलवे और मुंगफली की आवाज सुनकर अधीर हो जाते उधर मकान के मालिक ने किराया बढ़ा दिया भूसा और खली भी मोतियों के मूल बिक्ती थी लादी के दौनों बेलों का पेट भरने में एक खासी रकम निकल जाती थी अत्यों पहले के महीनों में जो बचत हो जाती थी वो अब गायब हो गई कभी कभी खर्च का पलड़ा भारी हो जाता लेकिन किफायत करने की कोई विधी समझ में ना आती थी निदान इस्तरी ने बेचु की नजर बचा कर गाहकों के कपड़े पचाई देने शुरू किये बेचु को ये बात मालूम हुई तो बिगड़ कर बोला अगर मैंने फिर ये शिकायश सुनी तो मुझसे बुरा कोई नहोगा इसी इल्जाम पर तो मैंने बाप दादे का गाउँ छोड़ दिया यहां से भी निकालना चाहती है क्या इस्तरी ने उत्तर दिया तुमी से तो एक दिन भी दारू के बिना नहीं रहा जाता मैं क्या पैसे लाकर लुटाती हूँ जो खर्च लगे वो देते जा मुझे इससे कुछ मिठाई थोड़े ही मिलती है पर शने शने नेतिग्यान ने आवशक्ता के सामने से जुकाना शुरू किया एक बार उसे कई दिन तक चुर आया इस्त्री उसे डोली पर बिठा कर वैदी जी के हां ले गई वैदी जी ने नुसका लिख दिया घर में पैसे ना थे बेचू इस्त्री को कातर नित्रों से देख कर बोला तो क्या होगा दवा मंगा नहीं इस्त्री जो कहो वो करो बेचू किसी से उधार न मिलेगा इस्त्री सबसे तो उधार ले चुकी महले में राह चलना मुश्किल है अब किस से लो अकेले जितना काम हो सकता है करती हूँ चाती फाड के मर थोड़ी ही जाऊंगे कुछ पैसे उपर से मिल जाते थे लेकिन तुमने उसकी मना ही कर दी है तो मेरा क्या बस है दो दिन से बैल भूके खड़े है दो रुपए हो तो इनका पेट भरे बेचू अच्छा जो तेरी जी में आये कर किसी तरह काम तो चला मुझे मालूम हो गया कि शेहर में अच्छी नियत वाले आदमी का निर्वाह नहीं हो सकता उस दिन से यहां अन धोबियों की नीत का व्योहार होने लगा बेचू के पड़ोस में एक वकील के मुहरेर मुझे दाता राम रहा करते थे बेचू कभी कभी आवकाश के समय उनके पास चा बैठता पड़ोस की बात थी दुलाई का कोई हिसाब किताब न था मुझे जी बेचू की खातिर करते अपनी चिलम उतार कर उसकी तरफ बढ़ा देते कभी घर में कोई अच्छी चीज पकते तो बेचू के लड़कों के लिए बेजवा देते हाँ इसका विचार रखते थे कि इन सत्कारों का मुल दुलाई की पैसे से बढ़ने न पाए कर्मियों के दिन थे बरातों की धूम थी मुझे जी को एक बरात में शरीक होना था गुडगुड़ी के लिए पेचवान बनवाया रोगनी चिलम लाए सलिम शाही जूते खरीदे अपने वकिल साहब के घर से एक कालीन मंगनी लाए अपने मित्र से सोने के अंगुठी और बटन लिए इन सामग्रियों के एकत्रित करने में जादा कटनाई न पड़ी किन्तु कपड़े मंगनी लेते हुए शर्माती थी वरात के युग कपड़े बनवाने की गुझाइश न थी तंजेब के कुड़ते रेश्मी एचकन नेन सुक का चुन्नटदार पाईजामा बनार सी साफ़ा बनवाना आसान न था खासी रकम लगती थी रेश्मी के नारी की धोतियां और काशी सिल्क की चादर खरीदनी भी कठिन समस्या थी कई दिनों तक बेचारे इसी चिंता में पड़ी रहे अंत में बेचु के सिवा और कोई इस चिंता का निवारन करने वाला न दिखाई दिया संद्या समय जब भेचु उनके पास आकर बैठा तो बड़ी नम्रता से बोले भेचु एक बरात में जाना है और सब सामान तुमें ने जमा कर लिये हैं मगर कपड़ी बनवाने में जंजट हैं रुपेयों की तो कोई चिंता नहीं तुमारी दिया से हाथ कभी खाली नहीं रहता है पेशा भी ऐसा है कि जो कुछ मिल जाए वो थोड़ा है एक ना एक आख का अंधा गाठ का पूरा नित फसा ही रहता है पर जानते हो आजकर लगने की तेजी है दरजीयों को सिर उठाने की फुरसत नहीं दूनी से लाई लेते हैं तिस पर भी महिना दोड़ाते हैं अगर तुमारे यहां मेरे लाएक कपड़े हो तो दो-तीन दिन के लिए दो किसी तरह सिर से यह बला टले नहीं होता दे देने में किसी का क्या खर्च होता है बहुत किया तो पत्र छपवाली है लेकिन लोग यह नहीं सोचते कि बरातियों को कितनी तैयारिया करनी पड़ती है क्या क्या कटनाईया पड़ती है अगर ब्रादरी में यह रिवास हो जाता कि जो महाशाय निमंतरन भेजें वही उसके लिए सब सामान भी जुटाएं तो लोग इतनी बेपरवाही से निवते न दिया करते तो भूलो इतनी मदद करोगी न बेचुने मुरौवत में पढ़कर कहा मुन्शी जी आपके लिए किसी बात से इनकार थोड़े ही है लेकिन बात ये है कि आज कर लगन की तेजी से सभी गाहक अपने अपने कपड़ों की जल्दी मचा रहे है दिन में दो तीन बेर आदमी भेजते हैं ऐसा नहो इधर आपको कपड़े दे दो उधर कोई जल्दी मचाने लगे मुंशी जी अजी दो तीन दिन के लिए टालना कौन बड़ा काम है तुम चाहो तो हफ्तों टाल सकते हो अभी भटी नहीं थी अभी इस तरी नहीं हुई घाट बंद है तुमारे पास बहानों की क्या कमी है पड़ो उसमें रहकर मेरी खातिर से इतना भी ना करो के बेचू नहीं मुंशी जी आपके लिए जान हाजर है चलिए कपड़े पसंद कर लीजे तो मैं उन पर एक और बेर इस तरी करके ठीक कर दू यहीं नहोगा गाहकों की घुड़कियां खानी पड़ेंगे दो चार गाहक तूट भी जाएंगे तो कौन गम है मुंशी दाताराम ठाट से बारात में पहुचे वहां उनके बनार सी साफे रेशमी अचकन और रेशमी चादर ने ऐसा रंग जमाया कि लोग समझने लगे यह कोई बड़े रईस है बेचू भी उनके साथ हो लिया था मुंशी जी उसकी बड़ी खातिर कर रहे थे उसे एक बोतल शराब दिला दी भोजन करने गए तो एक पतल उसके वास्ते भी लेते आए बेचू के बदले उसे चौधरी कहकर पकारते थे यह सारा ठाट बाट उसी की बदलत जो था आदी रात गुजर चुकी थी मैफिल उट गई थी लोग सोने की तैयारियां कर रहे थे बेचू मुंशी जी की चारपाई के पास एक चादर उड़े पड़ा था मुंशी जी ने कपड़े उतारे और बड़ी सावधानी से अलगनी पर लटका दिये हुक्का तैयार था लेट कर पीने लगे कि अकस्मात साजिंदों में एक अताई आकर सामने खड़ा हो गया और बोला कहिए हजरत यह अचकन और साफा आपने कहा पाया मुंशी जी ने उसकी और सशंक नेत्रों से देखकर कहा इसका क्या मतलब अताई इसका मतलब यह है यह दौनों चीज़े मेरी है मुंशी जी ने दुसाह स्पून भाव से कहा क्या तुमारे ख्याल में रेश्मी अचकन और साफा तुमारे से वाय और किसी के पास हो ही नहीं सकता अताई हो क्यों नहीं सकता अल्लाह ने जिससे दिया है वो पहनता है एक से एक पड़े हुए मैं किस गिंती बहुँ लेकिन यह दोनों चीज़े मेरी है अगर ऐसी अचकन शेहर में किसी के पास निकल आए तो जो जरीवाना कहिए दूम मैंने इसकी सिलाई दस रुपे दिये है ऐसा कोई कारीगर ही शेहर में नहीं ऐसी तराश करता है कि हाथ चूम ले साफे पर भी मेरा निशान बना हुआ है लाइए दिखा दूम मैं आपसे महज़ इतना पूछना चाहता हूँ कि आपने ये चीज़ा कहां पाई मुन्शी जी समझ गए कि अब अधिक तर्क वितर्क का इस्थान नहीं है कहीं बात बढ़ जाए तो बेज़ती हो कूट नीत से काम न चलेगा नमरता से बोले भाई ये न पूछो यहां इन बातों के कहने का मौका नहीं है हमारी और तुम्हारी इज़त एक है बस इतना ही समझ लो कि इसी तरह दुनिया का काम चलता है अगर ऐसे कपड़े बनवाने बैठता तो इस वक्त सैक्ड़ों के माते जाती यहां तो किसी तरहे नवेद में शरीक होना था तुम्हारे कपड़े खराम न होंगे इसका जिम्मा मेरा मैं इनकी इहतियात अपने कपड़ों से भी जादा करता हूँ अताई कपड़े की मुझे फिकर नहीं आपकी दूआ से अल्लाह ने बहुत दिया है रईसों को खुदा सलामत रखे उनकी बदूलत पांचों अंगुलियां घी में है ना मैं आपको बदनाम करना चाहता हूँ आपकी जूतियों का खुलाम हूँ मैं सिर्फ इतना जानना चाहता था कि ये कपड़े आपने किस से पाए मैंने बेचु धूबी को दोने के लिए दिये थी ऐसा तो नहीं हुआ है कि कोई चोर बेचु के घर से उडला आया हू या किसी धूबी ने بेचु के घर से छुरा कर आपको दे दी हो क्योंकि बेचु ने अपने हाथ से आपको हर्गिस कपड़े न दिये होंगे वो ऐसा च्छुरा पन नहीं करता मैं खुद उससे इस तरह का मौामला करना चाहता था हाथों पर रुपे रखे देता था पर उसने कभी परवा न की सहाब रुपए उठा कर फेक दिये और ऐसी ढांट बताई कि मेरे होश उड़ गए इधर का हाल मैं नहीं जानता क्योंकि अब मैं उससे कभी ऐसी बातचीत ही नहीं करता पर मुझे यकीन नहीं आता कि वो इतना बदनियत हो गया होगा इसलिए आप से बार बार पूछता हूँ कि आपने ये कपड़े कहा पाए मुझे जी बेचु की निस्बस तुम्हारा जो ख्याल है वो बिलकुल ठीक है वो ऐसा ही बेगरज आदमी है लेकिन भाई पडोस का भी तो कुछ हक होता है मेरे पडोस में रहता है आठो पहर का साथ है इधर से भी कुछ ना कुछ सलूक होता ही रहता है मेरी जरूरत देखी पसीज गया बस और कोई बात नहीं अताई ने बेचु की निस्ब रहता के विशय में बड़ी अतिश्योक्ती से काम लिया था ना उसने बेचु के हाथ पर रुपे रखे थे और ना बेचु ने कभी उसे डाट बताई थी पर इस अतिश्योक्ती का प्रभाव बेचु पर उससे कहीं जादा पड़ा जितना के वल बात कोई अथार्थ कह देने से पढ़ सकता था बेचु नेंद में न सोया था अताई की एक एक बात उसने सुनी थी उसे ऐसा जान पड़ता था कि मिरी आत्मा किसी गहरी नेंद से जाग रही है दुनिया मुझे कितना इमानदार कितना सच्चा कितना निश्का पड़ समझती है और मैं कितना बेइमान कितना दगावाज हूँ इसी जूटे इल्जाम पर मैंने वो गाउँ छोड़ा जहां बाब दादों से रहता आया हूँ लेकिन यहां आकर दारू शराब घी चीने के पीछे तबाह हो गया बेचु यहां से लोटा तो दूसरा ही मनुश्य हो गया था यह यहां कहिए कि वो फिर अपनी खोई हुई आत्मा को पा गया था छे महीने बीट गए संद्या का समय था बेचु की लड़के मलखान के ब्याहकी बात चीत करने के लिए महमाल लोग आये हुए थे बेचु इस्त्री से कुछ सलाय करने के लिए घर में आया तो वो बोली दारु कहां से आएगी तुम्हारे पास कुछ है बेचु मेरे पास जो कुछ था वो तुम्हें पहले ही नहीं दे दिया था इस्त्री उस से तुम्हें चावल डाल गी कि सब सामान लए साथ आदमियों का खाना बनाया है सब उठ गए बेचु तो फिर मैं क्या करूँ इस्त्री बिना दारु लिए वो लोग भला खाने उठेंगे कितनी नामूसी होगी बेचु नामूसी हो चाहे बदनामी हो दारु लाना मेरे बस की बात नहीं यही ना होगा बेहन न ठीक होगा ना सही इस्त्री वो दुशाला धुलने के लिए नहीं आया है ना हो किसी बनीए के हाँ गिर्वी रखकर चार पांच रुपे ले आओ दो ती इन दिन में छोड़ा लेना किसी तरह मारजात ते निवहानी चाहिए सब कहेंगे नाम बड़े दरसन थोड़े दारु तक न दे सका बेचू कैसी बात करती है यह दुशाला मेरा है इस्त्री किसी का हो इस बकत काम निकालो कौन किसी से कहने जाता है ना यह मुझ से ना होगा चाहे दारु मिले या ना मिले बेचू यह कहकर बाहर चला आया दो बार अभी तर गया तो देखा इस तरी जमीन से खोट कर कुछ निकाल रही है उसे देखते ही गड़ी को आचल से छेपा लिया बेचू मुस्कुराता हुआ बाहर चला आया अभी आप सुन रहे थे मुशी प्रेम चंद के लिखे कथा संग रहे मान सरुबर साथ की कहानी लोक मत का सम्मान मेरी यानि समीर गोस्वामी की हवाज में